यूएसए की जो कांग्रेस यानी वहां की जो पार्लियामेंट है, उसमें जो उनका लोअर हाउस है, house of representative, उन्होंने रिसेंटली परमिशन दी है कि President Joe Biden के अगेंस्ट impeachment की इंक्वायरी करी जाए। क्या वो इंपीच करे जा सकते हैं क्या? अब impeachment ये वर्ड हमें थोड़ा सा सुना सुना सा लगता है, क्योंकि इंडिया में भी जो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं उनके अगेंस्ट impeachment करी जा सकती है। देखो, अमेरिका के केस में जो भी वहां के बड़े पब्लिक ऑफिशियल्स हैं, जैसे प्रेसिडेंट हो, वाइस प्रेसिडेंट हो, ये जो बड़े बड़े गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, उन्होंने अगर उनके कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट किया, अपनी पावर का मिसयूज किया या फिर उनके लॉ को किसी तरीके से ब्रेक किया, तो ऐसे केस में इनके अगेंस्ट इन्वेस्टिगेशन किया जा सकता है। उस प्रोसेस को ये लोग impeachment कहते हैं। और इंपीच करने के बाद अगर पाया गया कि ये पर्सन गलत था, तो उस केस में उन्हें उस पोजीशन से हटाया भी जा सकता है। लेकिन इंडिया और अमेरिका के केस में ये impeachment के ओवरऑल मतलब बहुत डिफरेंट है। अमेरिका के केस में ये प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और बाकी के सारे जो सिविल ऑफिसर्स हैं उनको भी आप इंपीच कर सकते हो, जबकि इंडिया के केस में हम सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट को इंपीच करते हैं और किसी भी ऑफिशियल का नाम यहां पर नहीं आता। दूसरी चीज है कि इंडिया में अगर प्रेसिडेंट को हटाना है तो वो जो आप रेजोल्यूशन लेकर आओगे आपकी पार्लियामेंट में, वो आप अपने लोकसभा में लेके आओ, राज्यसभा में लेके आओ, कोई इशू नहीं है। लेकिन वही अमेरिका के केस में आपको सिर्फ और सिर्फ उनकी लोकसभा यानी house of representative में ही इसका प्रस्ताव लेके आना पड़ेगा। अब इंडिया की केस अगर आप देखते हो, प्रेसिडेंट को हटाने के लिए आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक रीजन कॉन्स्टिट्यूशन मेंशन करता है, वो ये कि if there is violation of the constitution, president ने कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट किया, उसी केस में हटाएंगे। जबकि अमेरिका के केस में ऐसा कुछ नहीं है। वहां हो सकता है कि बहुत सारी चीजें करने के लिए भी आपको हम हटा सकते हैं, जैसे इन्होंने लिखा ट्रीजन, ब्राइबरी या फिर अदर हाई क्राइम्स, मिसडिमिनर्स, बहुत सारी चीजें हैं। तो किसी भी तरीके का क्राइम, हालांकि इसका इंटरप्रिटेशन कुछ भी निकल सकता है, वो अलग बात है। अब देखो इनकी इंक्वायरी कैसे होती है इंडिया की कंपैरिजन में। इंडिया की केस में आप प्रेसिडेंट के बारे में ऐसा प्रस्ताव किसी एक हाउस में लेके आओगे, हाउस में जब भी वो जाएगा उसके बाद टू थर्ड मेंबर्स जो भी हाउस है, जैसे लोकसभा है, उसके जितने भी मेंबर्स बनते हैं उन मेंबर्स के टू थर्ड ने यहां वोट करना चाहिए कि इस पर्सन को इंपीच किया जाए। उसके बाद वो मामला सेकेंड हाउस में पहुंचेगा और सेकेंड हाउस में भी इसमें टू थर्ड मेजोरिटी से वोटिंग होगी। और जैसे ही दोनों हाउस में ये पास हुआ, प्रेसिडेंट को हम सीधा रिमूव कर देते हैं। यहां इंडिया में impeachment का मतलब सीधा रिमूवल है।
जबकि अमेरिका के केस में चीजें थोड़ी सी अलग है। यहां पर लोअर हाउस में पहले तो बात चलेगी, इंक्वायरी होगी और वहां पर भी वोटिंग होगी और वो होगी सिंपल मेजॉरिटी की। एकदम सिंपल मेजॉरिटी से पास हो गया तो इसका मतलब होगा कि अब impeachment का ट्रायल चलेगा। जैसे हमारे जुडिशरी में ट्रायल चलता है, आप गलत हो या नहीं चेक किया जाता है, तो वैसा ट्रायल इनके लोअर हाउस में नहीं बल्कि जो अपर हाउस है जिसे वो लोग सेनेट कहते हैं, उस सेनेट में ऐसा ट्रायल चलेगा। उसमें भी जो सेनेट के मेंबर्स हैं वो तो बैठेंगे, लेकिन जो इनका सुप्रीम कोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है वो यहां पर आके उस ट्रायल को कंडक्ट कराएंगे। तो इंडिया की केस में तो हमने कोर्ट का कोई भी इंटरफेरेंस नहीं देखा है जब ये मामला पहले या दूसरे किसी भी हाउस में जाता है, लेकिन यहां चीफ जस्टिस का भी रोल आता है। तो यहां पूरा ट्रायल चलेगा और फिर अगर पाया जाता है कि वो पर्सन ने गलत किया है तो ठहराया जाएगा कि this person, this particular person is impeached. लेकिन यहां पर इम्पीच्ड का मतलब रिमूव्ड नहीं है, वो पर्सन अभी भी प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट या जो भी ऑफिसर है वो वैसा का वैसा है। impeachment बस प्रूव कर रहा है कि इस पर्सन ने गलत काम किया। अब इसके बाद फिर से वोटिंग हो सकती है, फिर से एक प्रस्ताव लाया जाएगा कि इस पर्सन को रिमूव किया जाए, और इस बार वोटिंग में अगर वो मेजॉरिटी से पास हो जाए तो उस केस में हम कहेंगे this particular person has been removed. अब अमेरिका के केस में आप देखो अभी तक तीन प्रेसिडेंट्स हैं जो आप देखते हो जिन्हें ऑलरेडी इंपीच किया गया, जिसमें Andrew Johnson, Bill Clinton, Donald Trump, ये इंपीच हुए लेकिन रिमूव नहीं हुए हैं, बस प्रूव हुआ कि आपने गलत किया, लेकिन लास्ट में जो हटाने के लिए वोटिंग करनी है वो नहीं हुआ। और वही इंडिया के केस में देख लो, क्योंकि impeachment का मतलब ही रिमूवल है, तो इंडिया के केस में आज तक कोई भी प्रेसिडेंट हटाया नहीं गया और किसी और पे तो ये अप्लाई होता नहीं है। तो this is the difference between impeachment process in India and America. Thank you so much for watching this video.